नमस्ते, this is Dhanpal sir. आज हम एमपी बोर्ड Class 12th का chapter number 13 FOREST & RIVER, it is composed by JALALUDDIN RUMI। ये पोएम है, इसके आज हम क्वेश्चंस एंड आंसर्स का स्टडी करेंगे, तो आप लोग मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहें। Let's start the chapter 13 FOREST & RIVER। Poet इसका है JALALUDDIN RUMI। Answer the following questions, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है why does the forest envy the river? Why does the forest envy the river? यानी कि कब जंगल जो है, फॉरेस्ट जंगल या वन, वो नदी से ईर्ष्या क्यों करता है? जंगल जो है वो नदी से ईर्ष्या यानी एनवी क्यों करता है? आंसर है the forest envies the river, the forest envies the river, जंगल नदी से ईर्ष्या करता है, क्यों करता है? तो because it always keeps travelling, it always keeps travelling यानी कि नदी के बारे में कहता है it always keeps travelling and sight seeing, keeps travelling यात्रा करती रहती है, साइट सीइंग सैर सपाटा करती रहती है। वाइल, वाइल यानी होता है जबकि, the forest is a captive and can not move, जबकि जो जंगल जो है वो एक बंदी की तरह है, एक गुलाम की तरह है, एंड can not move, और वो चल फिर नहीं सकता, can not move. Next question है, हिंदी पढ़ लेना आप लोग। What is the kingdom of water? Kingdom में होता है साम्राज्य या फिर प्रभाव क्षेत्र, तो पानी का साम्राज्य या प्रभाव क्षेत्र क्या है? What is the kingdom of water? Answer है इसका द सी और ओशिन, समुद्र या सागर या महासागर, is the kingdom of water. दोनों में से कोई एक वर्ड आप याद कर लें और लिखें, या फिर दोनों ही लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। द सी और the ocean is the kingdom of water, यानी कि सागर और महासागरों का जो पानी है वो साम्राज्य है या प्रभाव क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number third, What is the forest complaint about its life, यानी कि जंगल की जो है अपने जीवन के बारे में क्या शिकायत है। कंप्लेंट मीन्स होता है शिकायत, अबाउट इट्स लाइफ यानी कि अपने स्वयं के जीवन से, यानी कि जंगल की अपने स्वयं के जीवन से क्या शिकायत है, जंगल अपने स्वयं के जीवन के बारे में क्या शिकायत करता है। आंसर देखिए, तो the forest complaint is that, जंगल की शिकायत है कि it is a captive, it is a captive यानी कि वो एक बंदी है, एक गुलाम है। चेंज्ड टू द अर्थ यानी कि इस धरती से, इस पृथ्वी से जंजीरों से जकड़ा हुआ है। इन साइलेंस यानी कि एकांत में या शून्यपन में, इट ग्रोव्स या बढ़ता है। ओल्ड और विदर्स, विदर्स यानी होता है निस्तेज होना, सूख जाना, एंड डाइस और मर जाना, मरना यानी कि सूख कर नष्ट हो जाना। And only a handful of ashes remain, ash यानी होता है राख, हैंडफुल यानी होता है मुट्ठी भर। तो the forest complaint is that, जंगल की शिकायत है कि इट इज अ कैप्टिव, वो एक बंदी या गुलाम है, चेंज टू द अर्थ यानी कि इस धरती से जकड़ा हुआ। In silence it grows old, एकांत में ये बढ़ता है, विदर्स निस्तेज होता है यानी सूखता है, और डाइस खत्म हो जाता है। And only a handful of ashes remain, और एक मुट्ठी राख जो है वो रिमेन रहती है यानी कि बचती है। Next question, question number 4, how does the river praise the forest. अब यहाँ इस क्वेश्चन में जो है नदी जो है वो जंगल की प्रशंसा कैसे करती है। How does the river praise, प्रशंसा करना, एप्रिसिएट करना, फॉरेस्ट जंगल की, यानी कि नदी जो है जंगल की प्रशंसा किस प्रकार करती है। आंसर देखते हैं। The river praises, the river, the river praises the forest, नदी जंगल की प्रशंसा करती है। एज चूंकि, इट इंजॉयस, इंजॉय ना होता आनंद लेना, इट इंजॉयस ये आनंद लेता है। द सॉलिट्यूड यानी कि एकांत, यहाँ पर यू ये गलत छप गया है। Solitude moonlit nights, moonlit nights यानी होता है चांदनी रात, यानी कि जंगल जो है वो चांदनी रातों के एकांत का आनंद लेता है। सॉलिट्यूड यानी होता है सूनापन या एकांत। And the beauty of spring, beauty of spring यानी कि बसंत ऋतु का जो सौंदर्य है उसका भी आनंद लेता है। इट इज फॉर्चुनेट, वो किस्मत वाला है कि to have a new life every year, कि हर वर्ष उसका एक नया जीवन होता है। यानी कि नदी जो है जंगल से प्र-, जंगल की वो प्रशंसा करती है कि वो चांदनी रातों के एकांत का आनंद लेता है और स्प्रिंग की सुंदरता का आनंद लेता है, यानी कि बसंत ऋतु के सौंदर्य का आनंद लेता है। और वो भाग्यशाली है। It is fortunate to have a new life every year. वो किस्मत वाला है कि हर वर्ष उसका एक नया जीवन होता है। हिंदी में है, पढ़ लेना आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हिंदी दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number fifth, why does the river consider its journey meaningless. नदी जो है अपनी यात्रा को कंसीडर मानती है मीनिंगलेस, अर्थहीन या निरर्थक। नदी जो है अपनी यात्रा को एक निरर्थक या अर्थहीन क्यों मानती है, मीनिंगलेस क्यों मानती है? आंसर है the river considers its journey meaningless. इतना क्वेश्चन से लिखा हुआ है। The river considers, नदी मानती है, इट्स जर्नी अपनी यात्रा को मीनिंगलेस निरर्थक, because it keeps running away from itself all the time. Because क्योंकि it keeps running, keeps running away अब भागती रहती है, फ्रॉम इटसेल्फ अपने आप से, ऑल द टाइम हर समय, विदाउट एनी गेन बिना किसी उपलब्धि के, बिना किसी लाभ के, and it is not able to enjoy a single moment एक पल या एक क्षण, आनंद का एक पल, आनंद का एक क्षण, ऑफ काम एंड रेस्ट आराम का और शांति का, यानी कि उसे आराम का और शांति का आनंद लेने के लिए एक पल भी नहीं मिलता है। इसलिए वो अपनी यात्रा को क्या करती है, अर्थहीन या मीनिंगलेस समझती है। तो the river considers its journey meaningless, नदी अपनी यात्रा को निरर्थक या अर्थहीन मानती है, because it keeps running away from itself all the time without any gain, क्योंकि वो बिना किसी उपलब्धि के, बिना किसी फायदे के अपने आप से ही भागती रहती है। And it is not able to enjoy a single moment of calm and rest, और उसे शांति और आराम का एक पल, एक क्षण भी नहीं मिल पाता है, इसलिए वो अपनी यात्रा को निरर्थक मानती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, in what way does the dialogue between the river and the forest reflect the dilemma of a passer by. यहाँ पर डायलॉग यानी होता है बातचीत, वार्तालाप, बिटवीन बीच में, रिवर और फॉरेस्ट के, रिफ्लेक्ट यानी होता है व्यक्त करना, प्रतिबिंबित करना, और डायलेमा यानी होता है दुविधा। तो in what way does the dialogue between the river and the forest, यानी कि नदी और जंगल के बीच का जो वार्तालाप है, जो बातचीत है, वो क्या रिफ्लेक्ट करते हैं, किस प्रकार रिफ्लेक्ट करते हैं, किसका, पासर बाय यानी कि राहगीर या फिर पथिक, राहगीर या पथिक या गुजरने वाला जो व्यक्ति होता है उसकी दुविधा को किस प्रकार से वो व्यक्त करता है, किस प्रकार से प्रतिबिंबित करता है। हिंदी में लिख दिया हूँ मैं दो, दोनों वर्ड।
यानी कि नदी और जंगल के बीच का जो वार्तालाप जो है, जो डायलॉग जो है, वो राहगीर या पथिक की जो दुविधा है उसको किस प्रकार से वो व्यक्त करता है। आंसर देखते हैं। The dialogue between the river and the forest reflects the dilemma of a passer by. इतना क्वेश्चन से वैसा का एज it is लिखा हुआ है, क्वेश्चन से रेफरेंस दिया हुआ है। तो the dialogue between the river and the forest reflects the dilemma of a passer by, यानी कि नदी और जंगल के बीच का जो डायलॉग जो है, वार्तालाप जो है, एक राहगीर या पासर बाय की दुविधा को व्यक्त करता है, उसको प्रतिबिंबित करता है। Because, क्योंकि ही हैज़ टू चूज, क्योंकि उसे चुनना है, बिटवीन अ लाइफ, एक जीवन, like a forest staying at one place, यानी कि जंगल की तरह जीवन, कि वो जिस तरह से जंगल एक जगह पर रहता है वैसा जीवन उसको चुनना है, या लाइक ए रिवर, या एक नदी की तरह moving from place to place, या उसे एक नदी की तरह जीवन का चुनाव करना है जो एक स्थान से दूसरे स्थान को जाती रहती है। तो ये उसके लिए क्या है, एक दुविधा है। तो the dialogue between the river and the forest reflects the dilemma of a passer by, यानी कि नदी और जंगल के बीच का जो डायलॉग जो है, वार्तालाप जो है, वो उसकी दुविधा को, पासर बाय जो है उसकी डायलेमा को रिफ्लेक्ट करता है। Because, क्योंकि ही हैज़ टू चूज, क्योंकि उसे चुनाव करना है, चुनना है, बिटवीन बीच में, a life like a forest, यानी कि एक जंगल की तरह लाइफ का चुनाव करना है, स्टेइंग एट वन प्लेस, जो एक ही जगह पर रहता है, और like a river moving from place to place, या फिर एक नदी के लाइफ की तरह से उसको चुनाव करना है जो एक स्थान से दूसरे स्थान को जाती रहती है। तो ये हमारे क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हो गए हैं स्टूडेंट्स। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को इसका लाभ मिले। और यदि आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए इसके बेल आइकॉन को भी ज़रूर दबाएं। Thanks for watching the video.